अस्सलाम वालेकुम Grade 6, how are you all? My name is Rida Khalid and I welcome you to another exciting lesson of OPE. Students, आप सब जानते हैं कि हम मिलकर ऑक्सफोर्ड प्रोग्रेसिव इंग्लिश बुक को स्टडी करते हैं। जो यूनिट आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं उस यूनिट का नाम है यूनिट 11 लायंस एंड टाइगर्स। जी हाँ, आज का ये जो यूनिट है जो आज हम स्टार्ट करेंगे ये होगा वाइल्ड लाइफ के बारे में। तो वाइल्ड लाइफ के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है वो सारी दी गई है यूनिट नंबर 11 के अंदर। आज का है लेसन नंबर 1 जिसमें हम प्रॉपर इंट्रोडक्शन करेंगे यूनिट नंबर 11 का। तो आइए आज के काम को स्टार्ट करते हैं। सो Grade 6, हमने इससे पहले बात की थी साइट एंड साउंड्स के बारे में, सेंसेस के बारे में। आज का जो यूनिट नंबर 6 है जिसको हम स्टार्ट करने वाले हैं, ये यूनिट है हमारा लॉयंस एंड टाइगर्स के बारे में। यानी कि इस पूरे यूनिट में हम डिस्कस करेंगे मोस्टली वाइल्ड लाइफ के बारे में, ठीक है। It's not just about lions and tigers, इसमें होंगे बहुत सारे एक्साइटिंग वाइल्ड लाइफ एडवेंचर्स जिनके बारे में हम पढ़ेंगे और साथ-साथ सीखेंगे वोकेबलरी, ग्रामर और साथ-साथ रीडिंग का कुछ part and poetry as well. Alright, तो आज के लेसन को स्टार्ट करते हैं बच्चों। लेसन नंबर 1 है हमारा, that is about reading a newspaper report. हम डिस्कस कर चुके हैं कि newspaper report क्या होती है। newspaper report एक ऐसी रिपोर्ट या ऐसी राइटिंग को कहा जाता है जहां पर एक पीस ऑफ पेपर पे यानी newspaper के ऊपर हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। कैसी इंफॉर्मेशन? किसी एक रियल इवेंट के बारे में, झूठ मूठ या फिक्शन नहीं होता। newspaper रिपोर्ट्स क्या होती हैं? ये लिखी जाती हैं इवेंट के होने के फौरन बाद, ठीक है। इनके अंदर हमें 5 बातों के जवाब मिलते हैं, who, when, what, why, how. सारे जो डब्ल्यू एच क्वेश्चंस होते हैं ना, किसने किया, कब किया, क्यों किया, कहाँ किया और कैसे किया, डेट्स भी होती हैं साथ, पर्सन के नेम भी होते हैं, एवरी सिंगल इंफॉर्मेशन। ये जो डब्ल्यू एच क्वेश्चंस होते हैं ना, जब आपके सब इन क्वेश्चन के आंसर्स आपको एक पीस ऑफ पेपर, एक न्यूज के अंदर मिल जाए, which means it's a report. Alright, तो newspaper report वो होती है जो newspaper पे लिखी जाती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात newspaper report की होती है कि इसके टाइटल जो होते हैं, यानी इसका जो हेड, हेडलाइन या हेडिंग होती है वो बहुत कैची होती है, आई कैचिंग होती है, यानी कि एकदम से जब आप उसको पढ़ें तो आपको लगे कि wow, I really want to read what's in it. ऐसी कोई चीज जो बहुत एक्साइटिंग आपको लगे, जो आपको क्या कर रही है, आपको मजबूर कर रही है कि आप इस रिपोर्ट को लाजमी पढ़ें, that is called a catchy headline. Okay, तो ये सारी बातें हमें मिलेंगी newspaper report पे। आज की जो लेसन 1 है बच्चों, that is about reading a newspaper report. ये बुक के पेज नंबर 122 पे दिया गया है, ठीक है। Reading a newspaper report at home in the urban jungle. Urban jungle क्या है, इसका मीनिंग भी मैं आपको बताऊंगी।
एट होम, घर पे, घर पे एक जंगल बनाया गया है। कैसे? अब देखिए जो ये टाइटल है ये कितना कैची है। घर पे कोई जंगल बना सकता है? नहीं, वो छोटे आर्ट प्रोजेक्ट की बात नहीं मैं कर रही, जंगल like real animals. Exactly, that's exciting ना। तो ऐसा कोई काम घर पे नहीं हो सकता। सो, ये वाला काम कहाँ किया जा रहा है? किसी एक शख्स ने किया है। He has made an urban jungle अपने घर पे, एट हिज होम। तो that's exciting, I really want to read this. Okay, उसके बाद ये जो पेज 122 पे क्या दिया गया है, read the extraordinary newspaper report below. जो आपकी बुक के पेज 122 पे एक newspaper report दी गई है which is very much extraordinary, बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी है भाई, घर पे तो कोई भी जंगल नहीं बनाता। तो इन साहब ने क्या किया है, मिस्टर येट्स ने, मिस्टर येट्स ने किया है घर पे बनाया है एक जंगल। कैसे बनाया है? थोड़ा इलीगल काम किया है, तो जल्दी से इस रिपोर्ट को रीड करके वापस मिस्टर दा के पास आए। देखा, I told you it's very very exciting and extraordinary newspaper report. तो बच्चों जो मिस्टर येट्स ने किया हमने उसके बारे में पढ़ लिया। अब हम करने वाले हैं कुछ वोकेबलरी का पार्ट। कुछ ऐसे वर्ड्स, जी हाँ मैं जानती हूँ कुछ ऐसे वर्ड्स आपने पढ़े हैं जिनका मीनिंग आपको समझ में नहीं आ रहा और आप डिक्शनरीज देखना शुरू हो गए हैं कि कहाँ से मीनिंग्स ढूंढें, तो परेशान होने की बात नहीं है। अब हम जो करने वाले हैं बच्चों, यहाँ पर मैंने उसके बाद लिखा है पेज 123 पे आपको ये नजर आ रही होंगी जो वोकेबलरी है, ठीक है। वोकेबलरी के जो वर्ड्स 123 पे लिखे हैं ये वर्ड्स आपके इसी newspaper report से आए हैं। ऑलराइट, अब इनको बारी-बारी मैं स्टडी करती हूँ। आपकी बुक में इनको बहुत डिटेल में लिखा गया है। हर एक वोकेबलरी के सेंटेंस या फ्रेज या वर्ड के साथ आपको उसकी एग्जाम्पल भी दी गई है, आपको उसका नाउन और वर्ब दोनों बताया गया है और उसके साथ उसकी डेफिनेशन भी बताई गई है। मैंने यहाँ पर सिर्फ डेफिनेशन लिखी है, आपने जैसे जैसे मैं यहाँ से स्टडी करती जाऊंगी आप तब तब वीडियो को पॉज करेंगे, इसके बारे में दी गई बाकी की इंफॉर्मेशन पढ़ेंगे, वीडियो को प्ले करेंगे और फिर सुनेंगे part B and part C इसी तरह, और फिर पॉज करेंगे और पढ़ेंगे बुक से दी गई information. Alright, so let's do it. Okay, A, the urban jungle, this one, the urban jungle. The urban jungle is a phrase used in modern English to describe the dangers threatening crowded city life. अब देखें, threatening means डरा देने वाला, बहुत खौफनाक, ठीक है, खौफनाक। ऑलराइट, क्राउडेड भरी हुई, किससे भरी हुई? लोगों से भरी हुई। सिटी लाइफ शहरी जिंदगी।
ठीक है, शहर की जिंदगी या शहर में रहने वाले लोगों की जिंदगी। सो शहर की जिंदगी को डेंजर यानी खतरा क्या मिल रहा है? शहर की जिंदगी में जो शहर में जो लोग रह रहे हैं उनको क्या मिल रहा है जी? खतरा हो रहा है किससे? को बहुत खौफनाक चीज से। तो ऐसा काम जो शख्स करता है उस काम को कहा जाता है अर्बन जंगल। तो मिस्टर येट्स ने क्या किया था? अपने घर में एक टाइगर रखा हुआ था और एक केमन रखा हुआ था, यानी कि एक एलिगेटर, एक क्रोकोडाइल रखा हुआ था, ठीक है। तो उसकी वजह से जो भी उनके इर्द गिर्द के लोगों को क्या था? डेंजर था। Danger, threatening, crowded city life. समझ आ गई ये बात? ऑलराइट, अब आप क्या करें, वीडियो को पॉज करके जल्दी से जो काम मैंने आपको दिया था उसको करें, इसकी एग्जांपल्स पढ़ लें और इसकी डेफिनेशन को पढ़ लें। Okay, number B, endangering. Endangering, इस वर्ड को आपने ठीक तरह से प्रोनाउंस करना है। टू प्लेस इन डेंजर, खतरे में डालना किसी चीज को। कैसे? इस तरह का खतरा कि आपको लगे कि वो चीज खत्म ही हो जाएगी। जैसे कि हम बात करते हैं एक फ्रेज, ये वर्ड जो यूज किया जाता है ये यूज किया जाता है स्पेशली एनिमल्स के लिए। एंडेंजर्ड स्पीशीज का नाम आपने सुना होगा कि डॉल्फिन्स आर बिकमिंग एंडेंजर्ड, और वेल्स, जो वेल एनिमल होता है ना, वेल फिश होती है बहुत बड़ी, it's a huge huge animal, right? तो वो क्या हो रही है? दैट इज बिकमिंग एंडेंजर्ड। क्यों एंडेंजर्ड बन रही है? क्योंकि people are actually hunting whales now, ठीक है। वेल्स आपको पाकिस्तान में तो नहीं मिलेंगी, लेकिन वेल्स आपको जहां दुनिया के दूसरे इलाकों में यानी समंदर में मिलती हैं, लोग उनको हंट करते हैं और they are also being dead, वो मर भी नहीं है बहुत ज्यादा। तो ऐसे स्पीशीज जिनकी जिंदगी को खतरा हो उनको कहते हैं एंडेंजर्ड। इतना खतरा कि उनकी वो स्पीशीज यानी उनकी वो वाली जो किस्म है वो किस्म ही खत्म हो जाए, ठीक है। तो मैं यहां लिख देती हूँ जिंदगी को खतरा, ठीक है, जिंदगी का खतरा, ऐसा लाइफ थ्रेटनिंग आप कहें ना तो उसको कहते हैं जिंदगी का खतरा, endangered. Alright, C, a tranquilizing gun. Tranquilizing gun, a gun that shoots a tranquilizing dart. Dart कहते हैं एक जो आपने देखा होगा एक निब की तरह, एक पेन की तरह होता है जिसके पीछे कुछ पर लगे हुए होते हैं, फेदर्स लगे हुए होते हैं और आगे एक नीडल होती है। आपने मूवीज में देखा होगा ऐसी गन्स होती हैं जिनसे डार्ट को शूट किया जाता है। वो शूट करके क्या होता है, बेसिकली डार्ट गन क्या होती है इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। The dart injects a drug into the animal which sedates और काम्स इट। आपने देखा है जब आप जू में जाएं तो बहुत सारे एनिमल्स क्या होते हैं, सोए हुए होते हैं, वो क्यों होते हैं? क्योंकि उनको हमने सिडेट किया होता है। एनिमल जो वाइल्ड लाइफ वाले होते हैं उन्होंने सिडेट किया होता है या काम किया होता है, उनको सुकून में लाया होता है। कैसे? वो पास में जाके इंजेक्शन तो नहीं लगाते उनको कि आप सो जाओ, राइट? तो एनिमल्स के लिए डार्ट गन्स यूज होती हैं। एट टाइम्स जब एनिमल बहुत ज्यादा वाइल्ड हो जाते हैं और ह्यूमन कंट्रोल में नहीं रहते, तो वो जो गन होती है उस गन को ट्रैंक्विलाइजिंग गन कहा जाता है। उस गन के अंदर से शूट किया जाता है डार्ट को। डार्ट कहते हैं वो जो उसके अंदर से एक नीडल निकलती है विद फेदर्स। वो डार्ट कहाँ जाती है? वो सीधी जाके लगती है उस एनिमल को, और जब लगती है उसके साथ ही उसकी बॉडी में एक इंजेक्ट हो जाता है ड्रग या एक ऐसी मेडिसिन जो उसको क्या कर देती है, थोड़ा काम कर देती है या वो थोड़ा सो जाता है एनिमल, जो भी wild एनिमल, ठीक है। तो ये गन्स जो होती हैं वाइल्ड लाइफ वालों के पास नॉर्मली होती हैं, ठीक हो गया। तो ये ट्रैंक्विलाइजिंग गन, यही ट्रैंक्विलाइजिंग गन उस पुलिस डिपार्टमेंट के उस बंदे के पास थी जिसने एनिमल्स को, जो wild life animals mister Yates के अपार्टमेंट में थे, उनको उसने उस डार्ट गन से क्या किया, इंजेक्ट किया और उनको वहां से वो ले गया, ठीक है। तो ये थे जो वोकेबुलरी के वर्ड्स आपकी बुक पे दिए गए पेज 123 पे। बच्चों कुछ ऐसे और वर्ड्स हैं जो मुझे पता है मोस्टली बच्चों को उनके मीनिंग समझ में नहीं आ रहे, राइट। तो मैंने वो भी वर्ड्स यहाँ बोर्ड पे लिख दिए हैं, तो आओ उनको एक दफा स्टडी कर लेते हैं। Alright, so are you ready for that? Perfect. अब जी वर्ड्स मैंने जो यहाँ लिखे हैं, ये आपने ब्लू स्टार में जो वर्ड्स देख रहे हैं, ये फाइव वर्ड्स मैंने लिखे हैं, इनको पढ़ लेते हैं। Suspected, to have an idea of the existence of the truth without certain proof. आपको आइडिया हो रहा है कि जो बात ये अगला बंदा कर रहा है ये तो झूठ लग रहा है मुझे, ये बात ऐसी तो नहीं है, ट्रुथ इज समथिंग एल्स, सच तो कुछ और है, लेकिन आपको क्या हो रहा है उस टाइम पे, सस्पेक्ट करे, आपका जहन आपको बता रहा है कि मुझे लग रहा है कि कुछ खतरा है या कोई बात ठीक नहीं है, तो इस तरह की फीलिंग को कहते हैं टू सस्पेक्ट। तो सस्पेक्टेड का मतलब है आप ऐसा क्या करें, टू हैव एन आइडिया, आपको आइडिया हो जाए कि क्या है, कुछ और है, सच्चाई कुछ और है और जो नजर आ रहे हैं वो नहीं है, ठीक है, लेकिन आपके पास प्रूफ नहीं है, because it says you don't have certain proof, no certain proof, आपके पास कुछ सबूत नहीं है लेकिन आपको पता चल रहा है, आप सस्पेक्ट कर रहे हो कि कुछ गड़बड़ है, राइट, एग्जैक्टली। ओके जी, अमेज्ड, सरप्राइज्ड, कहते हैं ना जब आप बहुत अनयूजुअल कोई चीज देखें तो आप सरप्राइज हो जाते हैं। I am amazed to see a canyon in Mister Yates apartment. Mister Yates के अपार्टमेंट में वो एलिगेटर देख के आई वाज अमेज्ड, मैं सरप्राइज हो गया, राइट। तो दैट्स अमेजिंग, अमेज्ड। मैसिव, ह्यूज, मैसिव कहते हैं बहुत बड़ी, यानी कोई एक चीज जो अपने साइज से बहुत बड़ी है उसको कहते हैं मैसिव, राइट। एब्सील्ड, एब्सील्ड का जो वर्ड है इसका मतलब है टू पुल थ्रू, यानी कि क्या करना, एक रस्सी से लटक के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाना। अब कौन सा पॉइंट, उसको पढ़ते हैं। अ कंट्रोल्ड डिसेंट, डिसेंट कहते हैं नीचे की तरफ आना। मैं एरो बना देती हूँ जाके आपको पता चल जाए डिसेंट का मतलब है नीचे की तरफ आना, ऑलराइट।
Of a vertical top, किसी सीधी टॉप के, यानी कोई ऐसा एक एरिया जो बिल्कुल स्ट्रेट है। कौन सी ऐसी चीज होती है जहां से आप टॉप से नीचे या नीचे से ऊपर जा सकते हैं स्टेयर्स के अलावा? Exactly, using a rope. Rope के साथ आप जब ऊपर नीचे जाते हैं तो I believe वो माउंटेन्स वगैरह की बात हो रही है, राइट? जब आप माउंटेन्स पे क्लाइंबिंग करते हैं, आपने देखा होगा क्लाइंबर्स ने रोप से बांधा होता है अपने आप को, और वर्टिकल होते हैं ना पहाड़, आई मीन लाइक पहाड़ स्ट्रेट होते हैं, तो जो इंसान जो क्लाइंबर उससे ऊपर से नीचे आ रहा है वो क्या होता है, वो वर्टिकल होता है, ठीक है। So such as rock face using a rope. Again अब समझ आ गई, एक पहाड़ के या एक बड़े पत्थर के ऊपर से आपने अगर अपने आप को बांधा हुआ है और वहां से आप उस रोप से नीचे को आ रहे हैं, that's called एब्सील्ड। यानी कि अगेन जरूरी नहीं है कि आप कहें कि आप किसी पहाड़ से नीचे उतर रहे हैं। इसका एक और मतलब देखें, अगर आपका, आपकी बॉडी एक र-, रस्सी से बंधी हुई है और रस्सी का जो दूसरा हिस्सा है वो किसी बड़े पत्थर से जो आपके वजन से ज्यादा है उससे बंधा हुआ है, ताकि आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर चले जाएं, लेकिन क्या हो वो पत्थर अपनी जगह पे रहे और आप आहिस्ता आहिस्ता एक जगह से दूसरी जगह चले जाएं। इस बात को मजीद एक्सप्लेन करने के लिए अगर आपको थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो रही है, वीडियो को पॉज करें, गूगल पे जाके इस वर्ड को लिखें एब्सील्ड। एब्सील्ड लिखने के बाद इमेजेस में जाके देखें तो आपको एग्जैक्ट वो आइडिया हो जाएगा जो आपको मिस रदा बता रही हैं। Alright, do it. See I told you, abseiled का मतलब होता है जब आप बिल्कुल इस तरह इस लेवल पे बिल्कुल वर्टिकली रोप के साथ ऊपर से नीचे आ रहे हैं, डिसेंड कर रहे हैं, ठीक हो गया। Alright, caiman, a crocodile. Caiman कहते हैं एक क्रोकोडाइल को, एक बहुत बड़ी एलिगेटर को, ठीक है। बड़ी रेयर काइंड होती है केमैन, जो बिल्कुल स्टार्ट बिगिनिंग में होते थे। केमैन के बारे में भी जितनी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए आप देख सकते हैं गूगल के ऊपर सर्च करें, आप लिखें केमैन। केमैन के बाद आपने क्या करना है, आपने इमेजेस में जाके इमेजेस देख लेनी है। ऑलराइट, ओके जी, यहाँ तक वोकेबलरी का पार्ट तो हमने डिस्कस कर लिया। अब अगर आपको लग रहा है कि आप इस वीडियो को पॉज करके उस newspaper report को अब दोबारा पढ़ना चाहेंगे क्योंकि अब आपको वोकेबलरी का पता चल गया है, तो go and do it. Alright students, अब हमने क्या बात करनी है वोकेबलरी के अंदर। एक डिक्शनरी का टास्क है, जो काम मैंने आपको अभी बताया है उसको यहाँ पर आपकी बुक में लिख दिया गया है, ठीक है। अब इसको एक दफा पढ़ लेते हैं और मैं आपको बताती हूँ कि इसके आंसर्स आपने कैसे करने हैं। Okay grade 6, vocabulary dictionary task. In the third paragraph it says that the police officer abseiled down the side of the building. यानी कि थर्ड पैराग्राफ में हमें बताया गया है कि जो पुलिस ऑफिसर था वो इसी पोजीशन में, एब्सील्ड पोजीशन में कहाँ आ रहा था, बिल्डिंग से नीचे को आ रहा था। कैसे आ रहा था, क्यों बिल्डिंग के नी-, बिल्डिंग से नीचे की तरफ आ रहा था, आपको पता है।
What does this mean? What is abseiling? इस पार्ट का जो जवाब है ये आपको मैं ऑलरेडी यहाँ पर दे चुकी हूँ। आप चाहें तो इस पार्ट के आंसर को यहाँ से कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। आपको पता है इसका क्या मतलब है, व्हाट इज एब्सीलिंग। एब्सीलिंग का मतलब क्या है, अगेन ये मीनिंग यहाँ लिखा है, ठीक हो गया। Why did the police officer abseil? Police officer ने ऐसा क्यों किया, सोचें। बिल्कुल, पुलिस ऑफिसर ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि मिस्टर येट्स के अपार्टमेंट के अंदर दो wild animals थे and it was a life threatening situation. उनकी जिंदगी को, पुलिस मैन की जिंदगी को खतरा था। That's why for a safer note उसने क्या किया, वहां से ही अबसील्ड थ्रू द बिल्डिंग। तो यहाँ पर इस बात का आइडिया जो है, इस बात का जो आंसर है वो भी आपको पता चल जाएगा, टू प्रोटेक्ट हिमसेल्फ और it was the wise way to do it, ठीक है। Let's write it here. मैं आपको सिर्फ एक हिंट लिख देती हूँ, आंसर आप खुद से लिखेंगे। To protect himself from the wild animals inside the apartment, क्योंकि अपार्टमेंट के अंदर जो एनिमल थे वो उनको जगाना नहीं चाहता था या उनको बहुत ज्यादा वाइल्ड नहीं करना चाहता था, इसीलिए what he did, he actually abseiled through the building. Okay, so यहाँ तक का वोकेबलरी का टास्क हो गया बिल्कुल कंप्लीट। बच्चों अब हम करने वाले हैं reading for understanding question and answers को। So get ready, get your pencils and get one piece of paper. जल्दी से एक पीस ऑफ पेपर ले आओ या अपनी नोटबुक को अपने साथ रख लो और एक पेंसिल जल्दी से पकड़ लो, तो क्योंकि हम करने वाले हैं रीडिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग के question answers. All right, so do you have your pencils and paper with you? Perfect, thumbs up for that students. अच्छा, अब हमने क्या करना है, रीडिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग में पेज नंबर 124 पे आपके पास क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है। उन क्वेश्चंस को मैं यहाँ रीड करूंगी, मैंने उन क्वेश्चंस को यहाँ लिख भी दिया है, यहीं से मैं रीड करूंगी। मैंने आंसर्स के हिंट्स लिख दिए हैं, मैं यहाँ पे आंसर्स आपके साथ डिस्कस करूंगी। जब आप उसको अपनी नोटबुक में लिखेंगे बच्चों, आपने खुद से लिखना है। मिस रिदा आपको सिर्फ थोड़ी सी गाइडेंस देंगी, थोड़े से क्लूज बताएंगी ताकि आपको आइडिया समझ में आ जाए, अंडरस्टैंडिंग हो जाए। मैं चाहती हूँ कि मेरे स्टूडेंट्स आंसर्स को खुद लिखें। Alright, okay, question number 1, what did the doctors find suspicious about Mr. Yates' story when he went to the medical center? Uh, when Mr. Yates went to the medical center, he said that he has been bitten off by his dog. क्योंकि जो बाइट्स उनके आर्म पे, उनकी बॉडी पे थी, वो the bites were not actually a dog's bite. ठीक है, वो डॉग की बाइट नहीं थी। तो मेडिकल सेंटर वालों को ये पता चल गया कि ये एक नॉर्मल बाइट नहीं है, it might be a bite of a wild animal just like a tiger और अ क्रोकोडाइल, क्योंकि वो टीथ के निशान बन जाते हैं ना, तो आइडिया हो जाता है। तो मेडिकल सेंटर वालों को इसलिए उनकी स्टोरी सस्पिशियस लगी। रिमेंबर हमने सस्पेक्ट का वर्ड देखा था, Suspect का मतलब अगेन मेडिकल सेंटर वालों को ये सस्पेक्ट हो गया कि स्टोरी कुछ और है, truth is something else, but Mister Yates is lying about it. Alright, so यहाँ मैंने आंसर लिखा है by the bites on his hand, arms and face. उसके फेस पे, उसके आर्म्स पे, उसके हैंड पे जो बाइट्स थी, वो बाइट्स उसको पता चल गया। Medical centre, the people at medical center came to know about it that the bites were not actually by a dog, they were actually from a wild animal. Okay, number 2, why were Mr. Yates neighbors suspicious about his way of life? Mr. Yates के जो नेबर्स थे, जो हमसाए थे, वो उसकी लाइफ से इतने सस्पिशियस क्यों थे? उनको भी क्यों लगता था that Mr. Yates is hiding something? Why? Two reasons. A strong smell from his apartment. उनके अपार्टमेंट में से there was always a strong smell, एक बहुत स्मेल आती थी उनके अपार्टमेंट से। किस चीज की स्मेल थी? Definitely it was a wild animal. They were, there were two wild animals in there, and आपको पता है वो गोश्त या मीट खाते हैं, सो वो मीट की भी स्मेल थी। They suspected wild animals inside the flat. Again, पहली बात उनको क्या थी? स्मेल आई। दूसरी बात उनको कैसे पता चला that there, they suspected that there might be wild animals inside the flat. ये दो बातें उनको कहाँ लगी? मिस्टर येट्स की लाइफ के बारे में सस्पिशियस लगी। Okay, number 3, why did the police officer make a hole in the front door? Police officers ने फ्रंट डोर में होल क्यों बनाया? Exactly to see that whether the wild animals are at peace or they are calm, that we have to step inside the apartment, so the animals need to be really, really calm. He wanted to be safe so that wild animals would not attack him directly. ठीक है, he was a sensible guy. उसने क्या किया? He made a hole. उसने उस होल से देखा that where is the position of those wild animals, ताकि वहां पर वो क्या करे, डार्ट से अटैक कर सके। ठीक है, so I've written the answer to see the position of the flat and animals inside. यानी कि उस फ्लैट के अंदर एनिमल्स की पोजीशन को देखने के लिए उसने क्या किया, he made a hole inside the front door. Number 4, explain exactly how did the police officer overcame the tiger. आपने एग्जैक्टली बताना है पूरी सिचुएशन के जब टाइगर ने पुलिस ऑफिसर को देखा तो उसने क्या किया। The tiger took charge of the window means कि जो टाइगर था उसने क्या किया, खिड़की से भागने की या छलांग लगाने की कोशिश की, but at the very moment policeman shot a dart at him directly. मैंने आंसर डिक्टेट आपको किया, इसको एज इट इज आपने लिखना है। दो आंसर्स मैंने यहाँ लिखे हैं, दो हिंट्स लिखे हैं। द ट्रैंक्विलाइजर गन, उसने ट्रैंक्विलाइजर डार्ट गन से क्या किया, शूट किया। Made a hole in the front door, पहले क्या किया उसने, he actually made the hole in the front door पहले, फिर आपने बताना है that he saw the tiger inside, he opened the door and the tiger tried to run, but then he shot him or he shot it with a dart gun that sedated him or that calmed him.
ठीक है, that's the answer number 4. Let's move on and write the answer number 5 and 6. Okay, question number 5 है, describe the scene at Mr. Yates apartment which greeted the police officer. अब आपने देखा कि पुलिस ऑफिसर को पहले तो नहीं पता था कि क्या है, जब तक उसने होल ड्रॉ नहीं किया अंदर। जब उसने डोर में होल बनाया उस टाइम उसको पता चला कि अंदर क्या है। Actually the scene that greeted him, greeted him means कि जब उसने वो सीन एकदम से देखा, पहले तो नहीं उसको पता था ना, तो जो ग्रीटिंग का वर्ड है इसलिए है कि it was new to him, it was new to the police officer. ठीक है, सो दो बातें थी, a massive tiger inside the hall, room के, रूम्स के बाहर हॉल में there was a tiger roaming around and along came in behind the sofa in another room. In another room what was there? There was already a caiman और अ क्रोकोडाइल, आप कुछ भी इसको लिख सकते हैं। ठीक है, number 6, where did the police officers take the tiger? अब पुलिस ऑफिसर ने डार्ट गन के साथ अटैक करने के बाद टाइगर्स को कहाँ ले गए? They took it to the wildlife reserve in Cleveland, Ohio. Okay, that's the name of the reserve, और ये वो जगह है वाइल्ड लाइफ के लिए जहां पर वो ले गए उन टाइगर्स को। So that's it for today students. आज हमने मिलके newspaper report पढ़ी, उससे रिलेटेड बहुत सारी वोकेबलरी को डिस्कस किया और हमने उसके बाद रीडिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग यानी कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन आंसर्स को भी सॉल्व कर दिया। That's it for my side students. अपने दिए गए टास्क को जरूर कंप्लीट कीजिएगा, कोई भी काम मिस ना कीजिएगा और इस वीडियो को पूरी तरह से देख लीजिएगा। अगर कोई कंफ्यूजन है तो जैसा मैंने आपको बताया है डिक्शनरी को यूज करें और गूगल को आप इमेजेस वगैरह के लिए यूज कर सकते हैं। Thank you so much for watching today's lesson. अल्लाह हाफिज।